प्यारे बच्चों, आज हम बात कर रहे हैं 11 अप्रैल का मॉर्निंग सेशन JEE मेंस का जो पेपर है उसके क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं। मैं यहाँ बेटा केवल ऑर्गेनिक पार्ट की बात कर रहा हूँ और ये जो सारे क्वेश्चन हैं वो बच्चों ने हमें बताए हैं, उसके अकॉर्डिंग हमने फ्रेम किए हैं। पहला क्वेश्चन ग्रिनार्ड रिएजेंट, बेटा ये बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, जीओसी थ्री में हम पढ़ते भी हैं। यहाँ पे ग्रिनार्ड के कितने मोल यूज किए हैं उसके बारे में पूछा गया है। बच्चों यहाँ पे ये फंक्शनल ग्रुप कीटोन है और ये अल्कोहल एसिडिक एच रखता है, तो सबसे पहले ग्रिनार्ड एसिड बेस रिएक्शन करेगा, मतलब C S three M G B R में जो सी एस थ्री नेगेटिव है वो सबसे पहले इस एसिडिक एच को ले जाएगा, मतलब यहाँ पे O minus बन जाएगा। तो इसका जो सॉल्यूशन होगा बेटा यहाँ लिखा हुआ है, देखिए ग्रिनार्ड ने क्या किया, इस माइनस पे इस H को ले गया और यहाँ OMgBr बन गया, मतलब एक मोल उसने अपना खत्म कर दिया एसिड बेस रिएक्शन में। अभी आपका कीटोन वाला पार्ट बचा हुआ है, तो दूसरा मोल क्या करेगा बेटा, इसी में इसी में ही दूसरा मोल इस पे अटैक करके O minus बना देगा। तो बच्चों यहाँ पे C S three M G B R के टोटल दो मोल हमने यूज किए हैं और लास्ट में सेकंड स्टेप में एच थ्री ओ प्लस लिखा हुआ है बेटा, तो यहाँ पे दोनों ही OMgBr OH बना लेंगे और आपका फाइनल प्रोडक्ट ये बन जाएगा, जो कि क्वेश्चन में मेंशन भी है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इस रिएक्शन में ग्रिनार्ड के आपने कितने मोल यूज किए हैं, तो आपका आंसर होगा टू। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, फिर एरोमेटिक कंपाउंड से क्वेश्चन आया है। एच एन ओ टू बहुत ही पॉपुलर रिएजेंट है एरोमेटिक वन डिग्री अमाइन के लिए। आपको पता है एच एन ओ टू का मतलब है N N O two H C L, और यहाँ पे क्या होगा बेटा, N2 plus बन जाएगा और यहाँ पे आप समझ जाइए एक NH2 बन गया N2 plus में, और N2 plus फिर क्या करेगा, दूसरा NH2 इस पे अटैक करके और इस टाइप से ये रिंग बना लेगा। और ये रिएक्शन जो है बेटा ये एनएन कपलिंग रिएक्शन है। आपको याद दिला दूं, एरोमेटिक कंपाउंड में हमने सीएन कपलिंग की बात की थी और एनएन कपलिंग की बात भी की थी। तो ये क्वेश्चन जो आया बेटा एनएन कपलिंग से आया है, बिल्कुल क्लास नोट्स में आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा और आपका जो आंसर होगा बेटा यहाँ पे फोर्थ आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर अगेन हाइड्रोकार्बन मतलब एरोमेटिक कंपाउंड से क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछ रहा है कि किस कंपाउंड में E प्लस फास्ट रिएक्ट करेगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे हम क्या करेंगे, तीनों ऑप्शंस को अगर हम ऑब्जर्व करें तो यहाँ पे बेंजीन पे OH क्या लगा रहा होगा, प्लस एम लगा रहा होगा, और ये कीटोन का माइनस एम लग रहा होगा। यहाँ पे ये OH प्लस एम लगा रहा है और इसका लोन पेयर भी यहाँ प्लस एम लगा रहा है। इन वाले हाइपर की इसलिए बात नहीं कर रहा हूं, हो तो रहा है लेकिन वो कॉमन आ रहा है तो उससे वो मतलब नहीं है। अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे ये OH प्लस एम लगा रहा है और ये जो OH है यहाँ माइनस आई लगा रहा है। तो ओवरऑल आपको देखना है कि कौन सी बेंजीन में ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है उसके अंदर E प्लस उतना ही फास्ट आएगा। तो ओवरऑल अपन बात करते हैं तो प्लस एम किस बेंजीन में ज्यादा लग रहा है, तो सेकंड वाले कंपाउंड में E प्लस फास्ट रिएक्ट करेगा। उसके बाद थर्ड वाले में, क्योंकि फर्स्ट वाले में तो कीटोन का माइनस एम लग रहा है और थर्ड वाले में OH का माइनस आई लग रहा है, तो आपका ऑर्डर होगा बेटा सेकंड थर्ड फर्स्ट, तो आपका आंसर होगा बेटा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, यहाँ पे ये क्वेश्चन आया है इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी से, बीओडी बायो, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। बच्चों यहाँ पे कह रहा है कि वाटर बॉडी में अगर 4 ppm है तो गुड क्वालिटी ड्रिंकिंग। बच्चों वहां पे एक डाटा लिखा हुआ है एनसीईआरटी में, अगर 5 ppm से कम है तो वो पीने के लिए अच्छा पानी है, अगर 17 या उसके आसपास है तो वो बेकार पानी है। तो बच्चों यहाँ पे लिखा हुआ है 4 ppm, मतलब ये सच बोल रहा है, मतलब स्टेटमेंट 1 जो होगा बेटा सही होगा। और नेक्स्ट स्टेटमेंट 2 जो है बेटा जिंक एंड NO3 minus, इसमें जो कंसंट्रेशन है वो 5 ppm लिखा हुआ है। बच्चों जिंक की कंसंट्रेशन जो है वो मैक्सिमम होनी चाहिए 5 ppm, डाटा लिखा हुआ है एनसीईआरटी में। और NO3 की जो मैक्सिमम कंसंट्रेशन है वो 50 ppm होनी चाहिए। तो यहाँ पे 5 ppm लिखा हुआ है, it means ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हो गए और आपका आंसर होगा बेटा statement 1 and statement 2 are correct, first answer हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन बच्चों, ये क्वेश्चन आया है पॉलीमर से, ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी से, और यहाँ पे पूछा गया है रिएजेंट यूज किया है AlEt3 plus TiCl4 Ziegler Natta catalyst. याद कीजिए Al83 मतलब tri ethyl aluminium plus titanium tetrachloride. बच्चों ये कहाँ यूज होता है? ये यूज होता है हाई डेंसिटी पॉलीथीन के अंदर, और यहाँ पे टेम्परेचर भी आपको याद होना चाहिए three three K two three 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 four three की के एंड प्रेशर जो होता है बेटा वो 6 से 7 एटमॉस्फेयर प्रेशर होता है। और यहाँ पे जो ऑप्शन को देखते हैं कि ये लो डेंसिटी में यूज होता है या फिर हाई डेंसिटी में, तो आपका आंसर आएगा high density polythene consist of linear molecules. बिल्कुल एनसीईआरटी में लैंग्वेज लिखी हुई है, उसके बेसिस पे ये क्वेश्चन है।